बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज की वीडियो देखने वाले हैं जो आपको पता होगा 8 जुलाई 8 7 2022 को mjpru university Bareilly वाले फर्स्ट ईयर वालों का एक पेपर होने वाला है जिसका नाम है एजुकेशन का Third Paper। केवल प्राइवेट स्टूडेंटों के लिए पेपर होता है। <coughs> आप सभी जानते होंगे <coughs> जो ये प्राइवेट स्टूडेंट है उनका भी पेपर होता है। तो आप सभी लोग एक बार मुझसे वादा करिए, जो मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ वही पेपर में छप रहा है, बाकी कुछ भी बाहर से नहीं पूछ रहा है, तो आपको अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों को शेयर कर देना है, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कर देना है। और आप जैसे पेपर में देने जाते हैं, आप क्लास में बैठते हैं, जितने भी आपके आसपास स्टूडेंट बैठते हैं उन सभी स्टूडेंटों को Paper Hacker के बारे में बताना है कि सर जो बताते हैं ना Paper Hacker वाले Youtybe channel पर देख लेना, वीडियो बहुत अच्छी पड़ रही है, जो बताते हैं वही पढ़े आकर काम हो जाएगा आपका। मतलब पास होने की मैं गारंटी देता हूँ आपको, फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है, ये मैं आपको लिख के दे सकता हूँ, लिख के दे सकता हूँ, फेल करने वाला पैदा नहीं है। जाओ, ये सूरज कह रहा है, जाओ जाओ देख लेना पक्का गारंटी के साथ। बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, भरोसा करो। सबसे चीज बड़ी देखो, सबसे बड़ा जो चीज होती है वो होती है भरोसा। आप भरोसा मुझसे करते हैं या नहीं? आप मुझ पर भरोसा करते हैं तो एक बार इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। यदि आप मुझ पर भरोसा करते हैं एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। और एक बार हाँ सुनो सुनो ध्यान से, एक बार लाइक करने के बाद में <clears throat> इस वीडियो को शेयर जरूर करना है, वीडियो को शेयर जरूर करना है यदि आप उससे भरोसा करते हैं। और भरोसा के साथ साथ वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक पहुंचा देना है। चलो अब बात करते हैं, अपने बुक नोट्स के पेपर को ओपन कर लिया होगा और ओपन करते ही, और हाँ मुझसे वादा करिए जैसे ही पेपर होता है आप पेपर को तुरंत मेरे व्हाट्सएप पे भेजेंगे seven zero three seven three two seven eight और थ्री एट, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पर तुरंत भेज दीजिए। मैं आपसे वादा करता हूं उसके बारे में पूरा रिव्यू कराऊंगा। और एक एक ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन आते हैं उनके आप MCQ को PDF को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसे हम बहुविकल्पीय क्वेश्चन कहते हैं। PDF को डाउनलोड करने के लिए paperhacker dot in website पर जाना होगा। Thank you. अब बात करने वाले हैं हम कौन कौन से क्वेश्चन आपके पेपर में छप रहा है, ध्यान से सुन लीजिए। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। चलो बात करते हैं, उठा लो उठा लो, पहला क्वेश्चन पर टिक लगा लो। कहता है विशिष्ट बालक से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन है, विशिष्ट बालक से आप क्या समझते हैं, विशिष्ट एवं सामान्य बालक में अंतर क्या होता है, और विशिष्ट शिक्षा का अर्थ क्या होता है, उद्देश्य उनको पहचान आप किस तरीके से करेंगे। ये पहला क्वेश्चन हुआ। टॉपिक को ध्यान से देख लीजिएगा। पहले बुक अपने नोट्स गैस पेपर जो भी आप मार्केट से लेके आए उसको ओपन करिएगा और इस क्वेश्चन को टिक लगाइए। विशिष्ट बालक की परिभाषा आपको याद कर लेनी है, मतलब विशिष्ट बालक कहते किसे से, विशिष्ट और समान बालक में अंतर क्या होता है, ठीक है ना, विशिष्ट शिक्षा का अर्थ क्या होता है, ठीक है, ये आप देखेंगे। चलो उसके बाद में आप देखेंगे आ, कह सकते हैं प्रतिभाशाली बालकों से आप क्या समझते हैं, उसकी पहचान आप कैसे करेंगे। इस क्वेश्चन को आप टिक लगाइए क्योंकि ये क्वेश्चन पेपर में छप रहा है, लगाइए जी, लगाइए, बिल्कुल लगाइए। उसके बाद में है पिछड़े बालकों से आप क्या समझते हैं, पिछड़ेपन का मुख्य कारण क्या होता है, वो आप याद करेंगे। दूसरा क्वेश्चन आप याद करेंगे कि मंद बुद्धि बालक का वर्गीकरण करिए, मतलब क्लासिफिकेशन, उसका पहचान आप कैसे करने वाले हैं, कोई मंद बुद्धि बालक है तो आप उसकी पहचान कैसे करेंगे। उसके बाद में मानसिक रूप से मंदित बालक से आप कहते हैं, जो मानसिक एक मान कह सकते हैं मानसिक रूप से एक मंदित बालक है, उसकी शिक्षा के लिए शिक्षक की नीति क्या होनी चाहिए। एक बिल्कुल एक कह सकते हैं बहुत कम उसके अंदर दिमाग है और वो आप किस तरीके से उसको पढ़ाएंगे, बताइए शिक्षा आप किस तरीके से देंगे।
मान लीजिए आप ही हैं तो एक शिक्षक की नीति क्या होनी चाहिए, उसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाना चाहिए, अच्छी अच्छी बातें करना चाहिए। ये क्वेश्चन आपको याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए समस्या बालकों से आप क्या समझते हैं, यह है, यहाँ बोला गया है अधियम अक्ष, अधियम अक्षम बच्चा का अर्थ क्या होता है और अधिगम अक्ष बालक की पहचान आप कैसे करने वाले हैं। कह सकते हैं वृद्धि लब्धि अर्थ क्या होता है और प्रतिभाशाली बालक की आप पहचान कैसे करेंगे, ये मैं ऊपर दे चुका हूँ तो यहाँ याद करने की जरूरत नहीं है। और हो सके तो ये क्वेश्चन आप देख लेना, विकलांगता क्या होती है, बस इतना देख लेना। ये है 2022 में आने वाले क्वेश्चन, इनको याद करके 85% नहीं बाकी 70% प्लस आपको देखने को मिलता है, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिए। कोई दिक्कत है तो हम आपके साथ रहेंगे, कोई हर परिस्थिति में, हर दिक्कत में, ठीक है। और सभी को लव you दिल से, हम बहुत ज़्यादा आपसे यार प्यार करते हैं और इसलिए हम आपको दुखी नहीं देखना चाहते, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन आता है उस क्वेश्चन का हम मतलब कोई भी रिस्क, बहुत ज़्यादा रिस्क लेकर हम इन क्वेश्चनों को आपको बताते हैं कि भाई ये क्वेश्चन पढ़ के जाइए क्योंकि आपके पेपर में आ रहा है। तो ये चीज़ बहुत बड़ी चीज़ होती है, तो आप भी यार हम पर भरोसा करिए, थोड़ा प्यार दीजिए, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye bye, love you.